भारत माता की भारत माता की जै मा भद्रकाली भद्रकाली अम्मवारी महत्यानिकी समक्का सारलम्मा पौर्शानिकी प्राणी रुद्रमा प्राक्रमानिकी प्रथ्याती गाचिना वरंगलकु रावडं संतो शंगाउंदी आज मैं एक बीजेपी कायरकर्ता के रूप में बारंगल मैं आप सब के बीच आया हूँ ये खेत्रा जनसंग के जमाने से ही हमारी विचार धारा का मजबूत किला हुआ करता है जब संसद में बीजेपी की सिरफ दो सिटे थी तब हनुमान कंडा से सी जंगा रेडी जी संसद हुआ करते थी आज बीजेपी दुनिया का सबसे बड़ा राजनितिक दल है तो इसमें तेलंगणा की इस धर्ती की बहुत बड़ी भूमिका है मुझे खुशी है कि अब यहाँ बीजेपी का अंदिरंतर विस्तार हो रहा है 2021 में यहाँ के मिनिस्पल कॉर्परशन के चुनाव में बीजेपी अपने प्रभाव का ट्रेलर दिखा चुकी है इतनी बड़ी संख्या में आप यहाँ पहुँचे है इसका संदेश साफ है अब विदान सभाज चुनावों में बीजेपी अहां बी आरेस और कॉंग्रेस दोनों का पत्ता साहप करने जा रही है साथियों यहां आने से पहले मुझे तेलंगना के विकास से जुड़े हजारों करोर रुपिय का यह प्रोजेश का सेलान्यास करने का आउसर मिला इनसे इस खेत्र में सुविदा तो बढ़ेगी ही रोजगार के भी नए अनेक अउसर बनेंगे पिछले नव वर्षों में केंद्र की बीजेपी सरकार ने तेलंगना के विकास के लिए पूरी शक्ती से काम किया है आज तेलंगना में करीब 36,000 करोड रुपिये के नेशनल हाइवे प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है 2014 में तेलंगना के लिए जो रेल बजेट था आज उसका 17 गुना 17 टाइम अधी रेल बजेट तेलंगना के पास है बाजपा का लक्ष यही है तेलंगना विक्सित बने तेलंगना भारत को विक्सित बनाए साथियों भारत की आत्म निर्भरता में तेलंगना की भूमी का बहुत बड़ी है जब भारत में तै किया है कि हम कोरोना की वैक्सिन भारत की अपनी वैक्सिन बनाएंगे तो तेलंगना के लोगों ने आगे बढ़कर अपना दाईत्म निभाया जब भारत ने तै किया कि हम दवाईयों के लिए कच्चा माल बनाएंगे तो तेलंगना के लोग नई उर्जा के साथ जुड़ गए जब भारत ने तै किया कि हम मेडी इंडिया पर बलनेंगे तो तेलंगना के मैनिपेक्टरस ने पूरी ताकत लगा दी जब भारत ने तै किया हम यूरिया में आत्म निर्वर होंगे तो बर्सों से बंद रहा रामा गुन्नम खादकार खाना फिर से सजीव हो उठा और साथियों जब भारत ने अपनी रेल को आधुनीक बनाने का फैसला किया तो भी इसमें तेलंगना ही अपनी बड़ी भूमी का निभा रहा अब काजी पेट में वैगन बनाने की नई फैक्टरी बन रही है यहाँ बनने वाले सेंक्रो वैगन भारतिय रेल के विस्तार और एक्सपोर्ट दोनों को बल देंगे भाई और बहनों बीते नव वर्षों में पूरी दुनिया में देश का इतना गवरो बड़ा है भारत को लेकर आकर्षण बड़ा है इसका भी फैदा तेलंगना को हुआ है यहाँ पहले के मुकामले अब जादा इंवेस्टमेंट आ रहा है और इस जादा इंवेस्टमेंट का फैदा तेलंगना के युएँ को हो रहा है उसे नोकरी मिल रही है बाजपा सरकार ने दुनिया में भारत की जो साख बढ़ाई है ये उसी का नतीजा है लेकिन सवाल ये है कि हाँ तेलंगणा में जो सरकार है उसने क्या किया साथियों यहां की राज्य सरकार ने सिर्फ चार काम किये है यहां की सरकार ने सिर्फ चार काम किये है पहला सुबे साम मोदी को केंद्र सरकार को regularly गाली देने का काम किया है पूरी डिक्षनेरी इसी काम में लगाई है दूसरा काम क्या किया है एक परिवार को ही सत्ता का केंद्र बनाने का और खुद को तेलंगनाना काम मालिक साबित करने का काम किया है तीसरा काम क्या किया है इन्होंने तेलंगणा के आर्थिक विकास को चौकपट कर दिया चौथा काम क्या किया चौथा इन लोगोंने तेलंगणा को ब्रस्टाचार में डुबो दिया आज तेलंगणा में ऐसा कोई प्रोजेक्ट नहीं है जिसमें प्रस्टाचार के आरोप नहीं है के सियार सरकार याने सबसे प्रस्ट सरकार और देखिए खेल अब तो दिल्ली तक इनके प्रस्टाचार के तार फैल गए है हम पहले दो देशों या दो राज्जों की सरकारों के भी विकास से जुड़े समझोतों की खबरे सुना करते थे कि पहे विकास के लिए दो राज्जों ने समझोता किया पानी के लिए दो राज्जों ने समझोता किया ऐसी खबरे आती थी लेकिन ये पहली बार हुआ है जब दो राज्जनितिक दलों और दो राज्ज सरकारों के बीट प्रस्टाचार की डील के आरोप लगे हैं ये दुर्भाग्य है कि जिस तेलंगना के लिए जनता ने इतना संगर्ष किया इतने बलिदान दिये उस जनता को ऐसे दिन देखने की नौबत आई है और साथियों मैं एक और बात कहूंगा यहां सत्ता में जो परिवार बैठा है जो करोडों को गोटालों में लिप्त है जिस पर जाँच एजन्शियों का सिकंजा लगातार कस रहा है जिसकी पोल तेलंगना के लोगों के सामने खुल चुकी है वो परिवार अब तेलंगना की जनता को गुमराह करने के लिए माइंड डायवर्ड करने के लिए नए नए हतकंडे अपना रहे आपको इन हतकंडों से इनकी चालबाजियों से सावधान रहना है के लिएर अे करना है झालबात टायवर्ड करना कर दो योट लोगा/. क्रश मोर्श करने के लिए ताम्यूं UP एंप पाह लिए आपको बड़नार्वाबें झाल झाल